नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। सो, आज का टॉपिक है कि अगर हमारा ऑल्टरनेटर में एवीआर ख़राब हो जाए तो हमें कैसे पता चलेगा कि एवीआर फॉल्टी है या नहीं। इन शॉर्ट आज के वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि एवीआर को किस तरह से बाईपास करके हमें ऑल्टरनेटर को चलाना है ताकि हमें पता चले कि इशू एवीआर में है, ऑल्टरनेटर में नहीं है। बहुत बार क्या हो जाता है, वोल्टेज का इशू हो जाता है, वोल्टेज बिल्डअप नहीं होता और हम ये गेस करते रहते हैं कि एवीआर शायद अच्छा है या ख़राब है, क्योंकि एवीआर एक इलेक्ट्रॉनिक पार्ट है। सो बहुत बहुत टाइम उसे टेस्ट करना ऑन साइड में बहुत मुश्किल हो जाता है। तो आज के टॉपिक में आपको मैं ये दिखाऊंगा कि एवीआर को किस तरह से बाईपास करके उसे टेस्ट किया जा सकता है। तो आज के टॉपिक में हम ए एस फोर फोर्टी जो स्टैमफोर्ड का एवीआर है उसे एज ए एग्जांपल लेके उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा। बेसिकली ये प्रिंसिपल सेम है, आप ए एस फोर फोर्टी ले लीजिए स्टैमफोर्ड का या कोई भी ऑल्टरनेटर का एवीआर ले लीजिए, हर एवीआर का फंक्शन 90% सेम ही रहता है। तो इसलिए आज के वीडियो में जो भी मैं दिखाऊंगा वो आपको किसी भी ऑल्टरनेटर के एवीआर पे आप उसे अप्लाई कर सकते हो, उसे बाईपास कर सकते हो, ताकि आपको पता चले कि आपका एवीआर सही है या नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो एवीआर बाईपास करने के लिए सबसे पहले जो हमें चीज़ चाहिए वो ये है जो आपके स्क्रीन पे अभी दिखाई दे रहा है। तो बेसिकली ये दो क्रोकोडाइल प्रोब्स है, आप देख सकते हैं ये दो क्रोकोडाइल प्रोब्स है और इसके एक साइड में मैंने क्रोकोडाइल प्रोब को वायर से कनेक्ट किया हुआ है। दोनों को देखिए सेपरेट सेपरेट कनेक्ट किया हुआ है क्रोकोडाइल प्रोब्स, और उसके जो एंड है देखिए एक एंड क्रोकोडाइल प्रोब्स पे है और दूसरा जो वायर का एंड है उसे मैंने लगिंग किया है। ये देखिए मैंने इसमें एक लग लग मारा है दोनों को। तो एवीआर के मॉडल के हिसाब से ये लग चेंज हो जाएगा। तो एक साइड उसे लग आएगा और वायर का दूसरा सिरा जो है वो क्रोकोडाइल प्रोब में कनेक्ट हो जाएगा। तो अब इसे यूज़ कैसे करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये हमारा एवीआर है ए एस फोर फोर्टी। ये वीडियो के ये एग्जांपल हम ए एस फोर फोर्टी ले रहे हैं। तो ए एस फोर्टी में आपको पता है बहुत सारे पिन्स है, लेकिन इस वीडियो के लिए हमें सिर्फ दो पिन्स की ज़रूरत पड़ेगी। एक्चुअली बेसिकली सिर्फ ये दो पिन्स पे हमें कंसंट्रेट करना है। किसी भी एवीआर में, कोई भी एवीआर रहने दीजिए, ए एस फोर फोर्टी रहने दीजिए, जो भी है, तो ये दो पिन्स पे ही हमें कंसंट्रेट करना है। तो वो है हमारा एफ वन और एफ टू। तो अभी इसका यूज़ कैसा होता है मैं आपको प्रैक्टिकली इंजन पे ऑल्टरनेटर ऑन करके दिखाता हूँ। तो बहुत बार आ, हम देखते हैं कि एवीआर को एक छोटा सा कनेक्टर रहता है और कनेक्टर के थ्रू ये एवीआर कनेक्ट होता है। तो ये रूल नहीं है कि हर बार एवीआर कनेक्ट करने के लिए कनेक्टर ही रहेगा। सो जो भी है, तो इसमें हम अभी देखेंगे कि आपका जो दो वायर है जो कनेक्टर के थ्रू कनेक्ट होता है, आपका जो F1 और F2, सो उसे हमें एवीआर से निकालना है और F1 और F2 को हमें जो हमने एक वायर रेडी किया है, जो मैंने आपको पहले दिखाया था, एक क्रोकोडाइल प्रोब जो है, और उसको मैंने एक वायर कनेक्ट किया हुआ था और उसको जो लग किया था, तो वो दोनों लग हमें F1 और F2 के वायर से जोड़ना है। सो ये याद रखिए, ये वही वायर है जो एवीआर में कनेक्ट होती है, तो उसे हमें एवीआर से निकालना है, F1 और F2 को एवीआर से निकालना है और हमारे जो वो वायर्स है दो जो हमने बनाए थे उसे उसमें कनेक्ट करना है। बाकी के दो वायर आप, बाकी के जो भी वायर, जितने भी वायर रहेंगे एवीआर के, उसे आप ओपन छोड़ दीजिए, या तो एवीआर को कनेक्ट कर दीजिए, नहीं तो ओपन छोड़ दीजिए, कुछ इशू नहीं है। सो मुझे अभी ये पूरा जो सेटअप है मैं आपको ऑल्टरनेटर पे कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो ये हमारा A S four forty A V R है जिसमें चार वायर जाते हैं। तो अभी हमें जो इम्पोर्टेंट है वो एफ वन एफ टू। तो आप देख सकते हो मैंने एफ वन एफ टू को मेरे एक्सटर्नल वायर से जोड़ दिया है। और ये आप जब करेंगे तभी उस ध्यान रखिए ये पूरा इंसुलेटेड होना चाहिए, एफ वन एफ टू एक दूसरे से टच नहीं होना चाहिए। तो मैंने एक सिरा एफ वन एफ टू को जोड़ा है और दूसरा जो सिरा है वो मैंने क्रोकोडाइल प्रोब के थ्रू आपके बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल से मैंने जोड़ दिया है। तो अभी क्या होगा, जो काम आपका एवीआर कर रहा था वो काम अभी आपका ये क्रोकोडाइल प्रोब और ये दो वायर्स करेंगे। तो इस तरह से आपका एवीआर बाईपास हो जाएगा और आपका ऑल्टरनेटर आप स्टार्ट कर सकते हो। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ ऑल्टरनेटर स्टार्ट करके। ये देखिए अभी ये हमारा डिप से कंट्रोलर है और मैं अभी ऑल्टरनेटर स्टार्ट करता हूँ। ध्यान रखिए ये मैंने एवीआर कनेक्ट नहीं किया है, एवीआर के जगह पे मैंने आपका जो एक्सटर्नल सप्लाई हो वो कनेक्ट किया हुआ है। तो ये देखिए अभी ऑल्टरनेटर स्टार्ट हो जाएगा।
और ये देखिए, ये हम हमें हमारे वोल्टेज मिल गए। तो इस तरह से हम एवीआर को बाईपास करके ऑल्टरनेटर स्टार्ट करके देख सकते हैं। तो इससे हमें ये पता चल जाएगा कि हमारा एवीआर में कुछ खराबी है या नहीं है। तो अगर हमें कुछ डाउट है एवीआर पे तो इस एक्सपेरिमेंट से आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर कुछ डाउट्स है तो आप मुझे बेझिझक कमेंट कर सकते हैं। मैं आपको कमेंट में जितने हो सके उतने आंसर्स देने की कोशिश करूँगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Have a very good day. Thanks for watching. Bye bye.